नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल SARATHI पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे ही पांच मज़ेदार फन्नी दिमागी पहेलियाँ बताएंगे। अगर आपको इसका उत्तर मालूम हो तो हमें वीडियो के नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो दोस्तों, हम आपको पांच पहेलियाँ बताएं इससे पहले अगर आप हमारे चैनल SARATHI पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसका बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। आप बेल आइकन प्रेस करें, वहां पर आपको ऑल नोटिफिकेशन पे सिलेक्ट कर लेना है, जिससे कि हमारे चैनल की सारी अपडेट्स आपको नियमित रूप से अपने मोबाइल पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ऐसी क्या चीज है जो जागे रहने पर ऊपर रहती है, सो जाने पर गिर जाती है? ऐसी क्या चीज है जो जागे रहने पर ऊपर रहती है, सो जाने पर गिर जाती है? तो आपका समय शुरू होता है अब। दस सेकंड का समय मिलेगा दोस्तों। तो कमेंट कीजिए वीडियो के नीचे और वीडियो को लाइक भी कर दे दोस्तों। आपका समय समाप्त हो गया। इसका सही उत्तर है पलके। आंख की पलके जो सो जाने पर गिर जाती है और जागे रहने पर ऊपर रहती है। अगली पहेली, वह कौन सा मुख है जो सुबह से लेकर शाम तक आसमान की ओर देखता रहता है? वह कौन सा मुख है जो सुबह से लेकर शाम तक आसमान की ओर देखता रहता है? तो दोस्तों आपका समय शुरू होता है अब। कमेंट कीजिए वीडियो के नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में और वीडियो को लाइक भी करते दोस्तों। आपका समय समाप्त हो गया। इसका सही उत्तर है सूरजमुखी, जो सुबह से लेकर शाम तक आसमान की ओर देखता रहता है। अगली पहेली, प्रथम कटे तो दर हो जाऊं, अंत कटे तो बंद हो जाऊं, केला मिले तो खाता जाऊं, बताओ मैं हूं कौन। प्रथम कटे तो दर हो जाऊं, अंत कटे तो बंद हो जाऊं, केला मिले तो खाता जाऊं, बताओ मैं हूं कौन। आपका समय शुरू हो गया है दोस्तों। कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दें। आपका समय समाप्त हो गया दोस्तों। तो इसका सही उत्तर है बंदर, जो प्रथम कटे तो दर हो जाता है, पहला अक्षर कट जाए अगर तो दर हो जाता है, अंत कटे यानी कि र को काट दे तो बंद हो जाता है, और बंदर को केला बहुत प्रिय है इसलिए वो केला खाता जाऊं ऐसा लिखा है पहेली में। पैर नहीं तो नग बन जाए, सिर न हो तो गर, यदि कमर कट जाए मेरी, हो जाता हूं नर। पैर नहीं तो नग बन जाए, सिर न हो तो गर, यदि कमर कट जाए मेरी, हो जाता हूं नर। दोस्तों कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में जाकर। आपका समय शुरू हो गया है दोस्तों, और वीडियो को लाइक भी कर दे दोस्तों।
कमेंट कीजिए वीडियो में जाकर, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही उत्तर है नगर। अगर पैर नहीं तो नग बन जाऊं, यानी कि र कट जाए तो नग बन जाता है, और सिर न हो तो गर, यदि न कट जाए सिर यानी कि पहला अक्षर तो गर बन जाता है। कमर यानी कि ग कट जाए तो न र, इसलिए इसका सही उत्तर है नगर। प्रथम नहीं तो गज बन जाऊं, मध्य नहीं तो काज, लिखने पढ़ने वालों से कुछ छिपा न मेरा राज। प्रथम नहीं तो गज बन जाए, मध्य नहीं तो काज, लिखने पढ़ने वालों से कुछ छिपा ना मेरा राज। कमेंट को कीजिए दोस्तों वीडियो के नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में। अगली पहेली की तरह ही है ये पहेली भी। समाप्त हो गया दोस्तों आपका समय। तो इसका सही उत्तर हम जानने की कोशिश करते हैं। प्रथम नहीं तो गज बन जाए, यानी कि पहला अक्षर नहीं है अगर तो गज बन जाता है। मध्य नहीं तो काज, यानी कि बीच वाला अक्षर ना हो तो काज, यानी कि पहला अक्षर हो गया का, का ग ज, यानी कि इस पहेली का सही उत्तर है का ग झ। तो दोस्तों आपको बहुत ही मज़ा आया होगा। अगर मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए वीडियो को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.